हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने बात किया था विजार्ड डॉट जे एस के बारे में और उसके नीचे मैंने जब चेक किया तो यहाँ पे और एक एरर शो कर रहा है। यहाँ पे Avoid Chaining Critical Request में एक एरर दिखा रहा है jQuery dot min dot J S। तो हम इसको कैसे फिक्स करेंगे, तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है विजार्ड डॉट जे एस कैसे फिक्स किया जाता है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप इस वीडियो, वीडियो के बाद उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए भी आपको एक कोड डालना पड़ेगा अपने blogger थीम सेक्शन में। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ये जो यूआरएल है इसमें राइट क्लिक करके इसका जो लिंक है मैं इसको कॉपी कर लूँगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, blogger डैशबोर्ड पे जाऊँगा एंड यहाँ पे आपको पह-, सबसे पहले तो एक बैकअप ले लेना है, जिससे कि अगर आप कोई भी मिस्टेक होगा तो आप रिस्टोर इजीली कर सकते हैं। उसके बाद मैं एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक हेड सेक्शन और कुछ कुछ, अ, थीम में ये इस तरह से भी दिखाता है, जैसे यहाँ पे and L T semicolon head and G T semicolon. तो कुछ कुछ थीम में इस तरह का भी हेड सेक्शन मिलेगा, तो आपको चेक करना है कि आपका हेड सेक्शन किस तरह का है। तो यहाँ पे ये जो हेड सेक्शन है इसके नीचे हमको एक कोड डालना पड़ेगा। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको उस लिंक को प्रीलोड करना होगा। तो मैं सबसे पहले वो लिंक को पेस्ट कर देता हूँ। ये था हमारा जो Jquery min dot J S code, तो हमको इसको प्रीलोड करना है। तो मैं हेड टैग के नीचे एक कोड लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लगा दूंगा लिंक एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, rel equal to and double quote में हम डाल देंगे preload एंड उस preload को एज ए स्क्रिप्ट preload करेंगे तो हम डाल देंगे एच एंड उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे डबल कोट पे स्क्रिप्ट। उसके बाद इसको क्लोज कर देंगे। उसके बाद हम डालेंगे एच आर ई एफ जो कि एक लिंक है, तो हम इसको लिंक में एच आर ई एफ में डाल के उसमें उसका लिंक डाल देंगे। उसको डबल कोट क्लोज करके हम एक फॉरवर्ड स्लैश दे के ग्रेटर देन सिंबल डाल देंगे। तो हमारा जो ये जो जावास्क्रिप्ट है इसको preload कर लेगा। तो जब भी पेज लोड होगा ब्राउज़र इस जावास्क्रिप्ट को preload करके रखेगा, जिससे कि जो पेज लोडिंग स्पीड है वो बढ़ जाएगा। तो हमने डाल दिया है वो लिंक। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लिंक टैग है, उसके यहाँ हमने डाला है rel preload as a script and उसके बाद एच आर ई एफ में वो जो लिंक हमने कॉपी किया था। तो मैं इसको सेव कर देता हूँ और चलते हैं Page speed insight में और उसको एक बार फिर से रन करते हैं। तो वेट करते हैं, ये चेंजेस हो गया है। तो हम Page speed insight पे जाएंगे, एक न्यू टैब पे इसको ओपन करेंगे। उसके बाद वही यूआरएल को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करके एनालाइज करते हैं और चेक करते हैं कि वो जो Jquery एरर है Avoid Chaining Critical Request में वो सॉल्व हुआ है या नहीं। एंड यहाँ पे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ एंड यहाँ पे हम देखेंगे Avoid Chaining Critical Request and आप देख सकते हैं वही जो Jquery वाला एरर है वो हट गया है। तो पहले यहाँ पे Jquery एरर शो कर रहा था बट अभी ये नहीं कर रहा है। तो इस तरह से आप इस Avoid Chaining Critical Request error जो कि Jquery था उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरह का बहुत सारा Avoid Chaining Critical Request error solve करने के लिए मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जहाँ पे आप जैसे फॉन्ट फाइल हो गया या सी एस एस फाइल हो गया, जावास्क्रिप्ट फाइल हो गया, उसको कैसे प्रीलोड करके उसको सॉल्व कर सकते हैं, तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और इस वीडियो आपको हेल्प हुआ होगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा एंड अगर आप चैनल में न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.